अस्सलामुअलैकुम, welcome to Student Tube। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे chapter number 5 factorization HCF and square roots। Exercise है 5.8 और क्वेश्चन है find the HCF of the following polynomials by factor method। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। हम इसके पिछले 4 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, आज फिफ्थ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 5 में हमारे पास two x cube minus two x square minus four x plus four, then अगली टर्म है एक्स क्यूब माइनस वन। सबसे पहले हमने क्या करना है, यहाँ पर जो फर्स्ट टर्म है वो ले लेंगे हम और उसे सॉल्व करेंगे, उसका निकालेंगे। तो यहाँ पर two x cube minus two x square minus four x plus four is equal to, अब यहाँ पर अगर हम 2 को कॉमन ले लें तो अंदर क्या आ जाएगा, x cube minus x square minus two two ज़ा फोर, तो टू एक्स और प्लस टू, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर 2 इसी तरह से कॉमन रहेगा। अब अंदर हमने यहाँ पर कॉमन लेना है तो एक्स स्क्वायर को कॉमन लेंगे तो अंदर आ जाएगा x माइनस वन, क्योंकि ऊपर एक्स क्यूब है नीचे एक्स स्क्वायर है, तो एक एक्स अंदर आ गया और एक्स स्क्वायर बाहर मौजूद है तो 1 आ गया, ठीक है। फिर माइनस टू को कॉमन लेंगे तो यहाँ पर एक्स माइनस प्लस माइनस और 2 बाहर है तो 1 आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, 2 और एक्स माइनस वन कॉमन और एक्स स्क्वायर माइनस टू, ठीक है। इसके बाद जो अगली टर्म है वो हमने देखनी है, तो वो है एक्स क्यूब माइनस वन। तो अगर हम इसे देखें तो यहाँ पर फार्मूला अप्लाई हो सकता है a cube minus b cube का, क्योंकि 1 के ऊपर अगर हम क्यूब भी लगाएंगे तो 1 1 ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर x माइनस वन यानी a cube minus b cube का हम फार्मूला लगा रहे हैं, तो ये हो गया a माइनस बी, ठीक है, और फिर आगे हो जाएगा x square plus x plus one, ठीक है। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे वन एक्स क्यों नहीं लगाया, तो इस 1 लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर अंडरस्टूड है कि 1 मौजूद है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो दो टर्म्स थी उनके जो आंसर हमारे पास आ गए हैं। अब हमने इसका एच सी एफ निकालना है। तो एच सी एफ क्या होता है, जो दोनों में कॉमन हो, ठीक है। तो दोनों में कॉमन क्या है, एक्स माइनस वन ऊपर भी है और नीचे भी, तो इसका मतलब कि HCF is x minus one answer। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा सिंपल और इजी। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आ गया होगा। मज़ीद क्वेश्चंस के लिए मेरे चैनल को कर दें Subscribe, साथ ही अपने classmates and फ्रेंड्स से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।